क्या आपका पोजीशन लेट हुआ है, फ्लोर प्लान में चेंजेस हुए हैं, बिल्डिंग के कंस्ट्रक्शन में प्रॉब्लम्स है, builder गलत मांगे कर रहा है, builder एग्रीमेंट टू सेल करने के लिए देरी कर रहा है, builder बुकिंग कैंसिलेशन के बावजूद भी आपके पैसे वापस नहीं दे रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सही वीडियो देख रहे हैं। हम इस वीडियो में MahaRera के वेबसाइट पे जाके खुद complaint कैसे कर सकते हैं और उसके लिए फ़ीस कितनी लगती है, उसका फॉलोअप कैसे करना है, यह देखने वाले हैं। MahaRera में complaint करने के लिए आप अपने चॉइस से एडवोकेट ले सकते हैं। अगर आप एडवोकेट नहीं लेते तो भी आप MahaRera में complaint कर सकते हैं। देखते हैं यह प्रोसीजर।
सबसे पहले गूगल सर्च में MahaRera सर्च करें और MahaRera की वेबसाइट पे क्लिक करें। MahaRera की वेबसाइट पे आने के बाद आप भाषा का चुनाव कर सकते हैं। अगर आप इंग्लिश से भाषा मराठी में चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। फिर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन पे क्लिक कीजिए। ऑनलाइन एप्लीकेशन के पे क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन का विंडो दिखेगा। वहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करिए। न्यू रजिस्ट्रेशन पे आने के बाद आपको complaint ऑप्शन चूज़ करना है। वहाँ पे MahaRera कंसलेशन फोरम का आपको ऑप्शन पूछा जाएगा। वहाँ पे आपको complaint करनी है, इसलिए आपको यह कैंसिल करना पड़ेगा। यह कैंसिल करने के बाद आपको महाराष्ट्र स्टेट सेलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको यूज़र आईडी सेलेक्ट करना पड़ेगा। यूज़र आईडी सेलेक्ट करने के बाद आपको दो जगह पे पासवर्ड आपका डायल टाइप करना पड़ेगा। उसके बाद आपको आपका मोबाइल नंबर और ईमेल यहाँ पे दर्ज करना है। फिर आपको क्रिएट यूज़र आईडी पे क्लिक करना है। क्रिएट यूज़र आईडी क्लिक करने के बाद आपको आपके ईमेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन लिंक आता है। जो ईमेल आईडी आपने दिया है वो ईमेल आईडी ओपन करके उस वेरिफिकेशन लिंक पे, वेरिफिकेशन के ईमेल पे जाके आपको एक्टिवेशन लिंक पे क्लिक करके आपका ईमेल वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है। उसके बाद आप लॉगिन कर सकते हो। लॉगिन लॉगिन के स्क्रीन में आपको आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड डालना पड़ेगा। यहाँ पे आप आपका यूज़र आईडी टाइप कीजिए, आपका पासवर्ड टाइप कीजिए और लॉगिन कीजिए। यहाँ पे कैप्चा टाइप करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद आपको आपका डैशबोर्ड दिखाई देगा। यहाँ पे आपके complaint का स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको माय प्रोफाइल में जाके आपका नाम, Address, communication address, mobile number, email ID डाल के सेव प्रोफाइल करना पड़ेगा। प्रोफाइल सेव करने के बाद अगली स्टेप है नई complaint ऐड करना। न्यू complaint ऐड करने के लिए आपको पहले डिवीज़न सेलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद जिस प्रोजेक्ट के अगेंस्ट आपको complaint करना है उस प्रोजेक्ट का MahaRera नंबर यहाँ पे दर्ज करना पड़ेगा। फिर उसके बाद सेव complaint डिटेल्स करने के बाद एक complaint सेव हो जाती है। उसके बाद आपको लिस्ट ऑफ कंप्लेंट्स में जाके उस कंप्लेंट्स के बारे में, उस complaint के बारे में कंप्लेनेंट के डिटेल्स, रिस्पोंडेंट के डिटेल्स और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके डिक्लेरेशन सबमिट करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम लोग कंप्लेनेंट के डिटेल्स फिल करेंगे। यहाँ पे आप अलॉटी हो गए, ये केस में आपका कंप्लेनेंट का नाम आएगा और आपके complaint का जो डिस्क्रिप्शन है वो आपको कुछ शब्दों में यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। यहाँ पे आप आपका एड्रेस डाल सकते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल्स डाल सकते हैं और सेव कंप्लेनेंट करने के बाद आपको नेक्स्ट प्ले नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको रिस्पोंडेंट के डिटेल, मतलब आपके केस में builder के डिटेल्स, प्रमोटर के डिटेल्स पूरी तरह से फिल करने होंगे। उसका कम्युनिकेशन का एड्रेस, ईमेल आईडी, ये चीज़ें यहाँ पे फिल करना ज़रूरी है। उसके बाद आपको आपके complaint के बारे में जो डॉक्यूमेंट्स है जैसे agreement to sale, payment receipt, allotment letter, यह अपलोड करनी है। और यहाँ पे आप <clears throat> आपके complaint के बारे में कुछ फैक्ट्स डिस्क्रिप डिस्क्रिप्शन में डाल सकते हैं। उसके अलावा आप क्या कंपेंसेशन चाहते हैं यह भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट करने के, डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद, नेक्स्ट करने के बाद आपको एक डिक्लेरेशन है जो कि ऑनलाइन डिक्लेरेशन होता है, उसमें आपका नाम, नाम, प्लेस और डेट डाल के सेव कर देना है। लास्ट का स्टेप है पेमेंट करना। तो पेमेंट के स्टेप में यहाँ पे आपको जो पॉइंट्स है अगर कुछ पेंडिंग है एंटर करना, जैसे कि रिस्पोंडेंट के डिटेल्स, कंप्लेनेंट के डिटेल्स और डॉक्यूमेंट अपलोड के डिटेल्स, ये अगर आपने फिल नहीं किए हैं तो आपको वो पॉइंट्स रेड मार्क में दिखेंगे और पेमेंट का चलन जनरेट नहीं होगा। तो जो complaint में सारे डिटेल्स भरे हुए हैं उसके लिए आपको मेक पेमेंट ऑप्शन यूज करके five thousand fifty nine rupees का पेमेंट MahaRera को, स्टेट गवर्नमेंट को करना पड़ेगा। उसके बाद आपके complaint के डिटेल, आपकी complaint ऑफिशियली MahaRera को स्क्रूटिनी के लिए सबमिट हो जाती है।
अभी ये जो एप्लीकेशन हम देख रहे हैं वो complaint ऑलरेडी सबमिट हो चुकी है, जिसमें आप यहाँ पे देख सकते हो कि अभी ये complaint मॉडिफाई नहीं की जा सकती क्योंकि एप्लीकेशन ये सबमिट हो चुका है। तो यहाँ पे आप पेमेंट करने से पहले आपको डॉक्यूमेंट अपलोड में जाके आप आपके सारे डॉक्यूमेंट्स फिर से क्रॉस चेक कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आप आपके complaint में कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते। तो यहाँ पे मैं अभी लॉग आउट करके फिर से लॉगिन करके आपको स्क्रीन दिखा देता हूँ, जिसमें आपको स्टेटस पता चलेगा। लॉगिन करने के बाद हमें डैशबोर्ड दिखेगा। डैशबोर्ड में हमें सारे आज तक के हमारे complaint के जो स्टेटस है वो पता चलते हैं। अभी ये जो complaint है इसका स्टेटस है no hearing is scheduled yet. So मैं अभी लॉग आउट करता हूँ और यहाँ पे हमारी complaint करने की प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है।
यहाँ पे दिए हुए कंप्लेंट्स के बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है वो ज़रूर याद रखें। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू। आपको यह वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट्स में बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल real estate ज्ञान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए। धन्यवाद।